खाकर ज्ञान यदि पचाया नहीं, प्रैक्टिस का तड़का यदि लगाया नहीं, तो आपने किया है टाइम वेस्ट, कुछ अच्छा खाया नहीं। प्यारे बच्चों, प्यारे साथियों, एग्जामपुर लेकर आया है 30 बेहतरीन मॉक टेस्ट आप सबके लिए। उसमें मैथ्स के सभी टॉपिक में कवर करूंगा और वो होगा टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट और बिल्कुल फ्री। सभी एप्लीकेशन के बच्चे जिन्होंने एग्जामपुर में ज्वाइन किया है सबके लिए फ्री होगा। तो आप आइए, अपना दम लगाइए, उसमें मैं कवर करूंगा सारे लेटेस्ट क्वेश्चन जो इस साल इसके लास्ट ईयर में आए हुए हैं, सारे एग्जाम एसएससी के सब एग्जाम को मैं कवर करूंगा और कोई भी एग्जाम जो वनडे एग्जाम है सब करूंगा। तो सब बच्चे आए और अपना दम लगाएं और देखें आप में कितना है दम। जरूर आए, free foundation practice batch for all Exampur वासियों के लिए।
हेलो गुड मॉर्निंग मेरे साथियों, good morning all of my friends, welcome to Exampur family. हमें एग्जामपुर कलम से क्रांति। Good morning all of my friends, welcome to Exampur family. दोस्तों जैसा कि पता है दोस्तों कि आज हम सभी क्या करने वाले हैं, आज के लिए क्या स्पेशल है, तो थोड़ा सा मैं आप सभी को थोड़ा सा टाइम लूंगा दोस्तों। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूंगा दोस्तों, जिन विद्यार्थियों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट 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 क्या कर लेंगे, कर लेंगे, ठीक है। दूसरी बात दोस्तों मेरे भाई, अगर आपने दोस्तों एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप को अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है, अगर आपने एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, ठीक है, एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड अगर आपने नहीं किया है तो प्लीज आज ही आप जाकर के दोस्तों उसे डाउनलोड करें और आप अपने जरूरत के अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, क्लास वहां पे क्लास का सब्सक्रिप्शन के साथ जुड़ सकते हैं, है ना। एक बात और दोस्तों, मैं संडे को स्पेशल क्लास लेकर के आ रहा हूं, संडे को स्पेशल क्लास लेकर के आ रहा हूं, संडे को स्पेशल सेशन लेकर के आ रहा हूं। वो क्लास दोस्तों 2 पीएम से लेकर के 5 पीएम तक क्लास चलेगी, ठीक है, जिसमें मेरे प्यारे भाइयों, मेरे प्यारे साथियों, ये 2 बजे से 5 बजे तक जो क्लास चलेगी उसमें मेरे भाई आप याद रखेंगे 3 topic 3 hours, 3 topics 3 hours में क्या होंगे, उसके विध्वंस कर दूंगा, ठीक है, उसको नाश कर दूंगा। मतलब 3 घंटे में हमें 3 टॉपिक सीखना है और उसको दोस्तों हम लोग संडे के सेशन में सीखेंगे, ठीक है। तो प्लीज क्लास करना मत भूलना, क्लास करने जरूर आना। बाकी दोस्तों अपने क्लास को कंटिन्यू करते हैं। आइए फटाफट आप क्लास को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब आज ही कर लीजिए, ठीक है। चलिए मैं अपनी क्लास को कंटिन्यू करता हूं।
दोस्तों ये class english by prince sir के द्वारा क्या किया जाता है, प्रोवाइड किया जाता है डेली सात बजे, जिसमें आज क्या करने वाले हैं दोस्तों, आज हम सीएचएसएल के दोस्तों पेपर को सॉल्यूशन करने वाले हैं, जो टायर वन में दोस्तों एग्जाम हुआ था, है ना। हेल्ड कब हुआ था दोस्तों, ये परीक्षा हुआ था अठारह मार्च के सेकेंड शिफ्ट का जो पेपर का जो सॉल्यूशन है आज हम करने वाले हैं। सबसे बड़ी बात आप सभी को मैं बता दूं दोस्तों, आज का इंपॉर्टेंट क्या है, देखो सबसे पहले दोस्तों आप सभी जितने भी स्टूडेंट्स हैं, है ना, सभी लोग क्या करेंगे, अपने पहले कॉपी निकालेंगे। कॉपी में दोस्तों आप नंबरिंग कर लीजिए वन से लेकर ट्वेंटी फाइव तक, फटाफट फटाफट वन से लेकर के जितने भी विद्यार्थी हैं ट्वेंटी फाइव तक क्या करेंगे आप लोग नंबरिंग कर लीजिए। और आप लोग हर क्वेश्चन का जो आंसर करोगे फटाफट, जैसे आपने क्वेश्चन का आंसर किया आप तुरंत लिख देंगे कि वहां पर मैंने इस क्वेश्चन का आंसर ए किया, इसका आंसर बी किया, इसका आंसर सी किया। तो आपको जैसे बनाने के लिए बोलेंगे आप लोग तुरंत कीजिए। इससे क्या होगा, आपका वन आवर टोटली प्रैक्टिस, ठीक है, आपके दिमाग खुल जाएंगे। आपकी जो आप बोलते हो कि मुझे सेट प्रैक्टिस करनी है, तो सेट प्रैक्टिस कैसे करनी है, प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस करनी है तो प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस देखो कैसे हो जाएगा आपका। तो जल्दी तैयार हो दोस्तों। निशु कुमारी सर, संडे को क्लास यूट्यूब पर ही होगा, एकदम हंड्रेड परसेंट यूट्यूब पे और इसी चैनल पे होगा, एसएससी एग्जाम्स बाय एग्जामपुर पे। थ्री टॉपिक कौन कौन होंगे, रिलेटिव प्रोनाउन, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन, ठीक है। स्टार्ट करूं, चलिए लेट्स बिगिन। क्लास को स्टार्ट किया जाए मेरे भाई, फटाफट एक बार सारे बच्चे क्या करेंगे, क्लास को शेयर कर देंगे, लाइक कर देंगे। और ये है आपका पहला क्वेश्चन, है ना, ये है आपका पहला क्वेश्चन। फटाफट मेरे भाई जल्दी से स्टार्ट कर लो, ठीक है। Select the alternative which that will provide underlying part of the sentence. In case there is no improvement required, select no improvement. Priya has been working in this, uh, school from June 2017. तो जल्दी से आप इस बच्चों इस क्वेश्चन का आंसर कर लेंगे। देखो एक बात आप सभी को यहां पे नोट कर रहा हूं और हिंट दे रहा हूं। क्या हिंट दे रहा हूं, प्लीज आप सभी हिंट को जरूर नोट कीजिएगा। दोस्तों सिंस का यूज हम लोग करते हैं पॉइंट ऑफ टाइम को रेफर करने के लिए, पॉइंट ऑफ टाइम को रेफर करने के लिए, है ना। दोस्तों फोर का यूज करते हैं पीरियड ऑफ टाइम को रेफर करने के लिए, पीरियड ऑफ टाइम को रेफर करने के लिए। फ्रॉम का यूज करते हैं पॉइंट ऑफ टाइम को रेफर करने के लिए, पॉइंट ऑफ टाइम को रेफर करने के लिए। लेकिन इसका यूज करते हैं दोस्तों हम फ्यूचर में। कहां करते हैं? फ्यूचर में करते हैं। ऐसा नहीं कि फ्रॉम कभी यूज ही नहीं होता है, फ्रॉम यूज होता है, लेकिन फ्रॉम को यूज कहां करते हैं हम? फ्यूचर में यूज करते हैं। एकदम पूरी तरह से दिमाग में यह बात बैठा लो। हां, सिंस का यूज होता है, सिंस का यूज हम प्रेजेंट और पास्ट में करते हैं। सिंस का यूज हम कब करते हैं दोस्तों? हम इसको हम जनरली हम प्रेजेंट के केस में और हम इसको पास्ट के केस में यूज करते हैं। लेकिन अगर यही दोस्तों अगर आपको पॉइंट ऑफ टाइम को अगर फ्यूचर में रेफर करना है तो आप किसका यूज करेंगे? आप फ्रॉम वर्ड का यूज करेंगे। ठीक है, तो जल्दी से आप इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए। क्या है दोस्तों? Priya has been working in this school, has been working लिखा हुआ है, मतलब तब से अब तक काम करते आ रही। कब से? जून 2017 से अब तक काम करते आ रही है। इसका मतलब दोस्तों यहां पे क्या होगा? यहां पे फ्रॉम नहीं होगा, यहां पे क्या होना चाहिए? Since is the correct answer. ठीक है, तो कहां पे करेक्ट है भैया? आपका वन क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। Is it okay? Is it okay? फटाफट एक बार मेरे प्यारे दोस्तों जल्दी जल्दी आप लोग क्या करेंगे, एक बार क्लास को लाइक कर लेंगे, शेयर कर लेंगे। ठीक है, आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों, करेक्ट किट जो वर्ड है, किट के I T, इसका अप्रोप्रिएट आपको क्या बताना है? साइनोनाइम्स बतलाना है। क्या बतलाना है? अप्रोप्रिएट साइनोनाइम्स बतलाना है। किट का अप्रोप्रिएट साइनोनाइम्स बतलाना है। क्या ये इक्विपमेंट होगा, इंफॉर्मेशन होगा, पार्टिकल होगा, एलिमेंट होगा? ठीक है, बताइए दोस्तों, किट के I T. चलिए पंकज, अमीषा, बबली, जयप्रकाश शर्मा, विश्वास, चलिए फटाफट आंसर कर लीजिए मेरे दोस्तों। सारे बच्चे बहुत अच्छा, बहुत ही प्यारा, बहुत ही मेरे लल्ले। ठीक है, आप सभी ने इस क्वेश्चन का आंसर क्या किया? इक्विपमेंट। हम लोग बोलते हैं ना किट, तो किट रिलेटेड टू क्या होता है? इक्विपमेंट होता है। तो इस क्वेश्चन का भी आपने आंसर कर लिया बहुत आसानी से, बहुत प्यार से, है ना, इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं। देवेश, अमीषा, निशु, विकास, जयप्रकाश, सभी बच्चों ने इस क्वेश्चन का आंसर सही किया है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन के पास चलते हैं।
जो क्वेश्चन आसान हो उसको हम लोग थोड़ा जल्दी करेंगे। टच ऑल द बेसिस, है ना, हर पहलुओं को टच करना, हर टच ऑल द बेसिस, है ना, टच ऑल द बेसिस, है ना, मतलब हर पहलू को टच करना। भैया अब बताओ इसका एंड, ये जो आइटम है यहां पे, इसका क्या करेक्ट मीनिंग होगा? Find out the correct meaning of the क्या sir given item. Please tell me my dear, फटाफट आप आंसर करेंगे इस क्वेश्चन का। देवेश, अंजलि बताइए, do it fast. Touch all the bases, force someone to do something, किसी को फोर्स करना कुछ करने के लिए। इंक्लूड एवरीथिंग, है ना, सभी चीज को क्या कर लेना, इंक्लूड कर लेना, है ना। स्ट्रेच योर हैंड्स हाई, है ना, पूरा इस तरह से अंगड़ाई लेते हो ना, तो वो वाली बात है, है ना। इमेजिन यू आर फ्लाइंग, सोचिए कि आप उड़ रहे हैं, तो क्या लगता है आप सभी को? देवेश, मनोज, सारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर सही कर रहे हो फटाफट, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। यहां पे क्या होगा दोस्तों, इंक्लूड एवरीथिंग, सभी चीज को क्या कर लेना, अपने अंदर इंक्लूड कर लेना। क्या कर लेना, इंक्लूड कर लेना। Is it okay my dear? Nishu बोलिए सर मैंने आपके पहले ग्रामर की क्लास देखी हूं, ज्यादा इंप्रूव हुआ है मेरे मार्क्स। चलिए बहुत बढ़िया बात है भाई, अगर आपको मेरे ग्रामर की क्लास से अगर आपको इंप्रूवमेंट मिल रहा है तो आप जरूर देखते रहिए और अपने दोस्तों को भी सजेस्ट करते रहें। दोस्तों यहां पे क्वेश्चन है, select the most appropriate antonyms, antonyms of the given word. Versatile, versatile, यहां पे वर्ड क्या है दोस्तों, वर्सटाइल। आपको वर्सटाइल का क्या बतलाना है दोस्तों, एंटोनाइम बतलाना है। Honest, honest, insincere, inflexible, truthful. अब देखो सारे वर्ड का मतलब पता है, ऑनेस्ट ईमानदार, इनसिंसियर का मतलब क्या है, जो सिंसियर नहीं है, है ना, अपने काम के प्रति, मतलब उत्तरदायित्व नहीं है। इनफ्लेक्सिबल का मतलब जो फ्लेक्सिबल हो, जो बात बात पे चेंज हो जाता हो, ठीक है। और ट्रूथफुल का मतलब विश्वास। वर्सटाइल का मतलब क्या है दोस्तों, वर्सटाइल का मतलब होता है कि मतलब वन हु नो एनीथिंग, मतलब सब कुछ जानता हो, ठीक है। इसको हम लोग मल्टी टैलेंटेड बोलते हैं भी, क्या बोलते हैं, मल्टी टैलेंटेड।
ये भी बोल सकते हैं आप, इसको फ्लेक्सिबल भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? फ्लेक्सिबल। मल्टी टैलेंटेड क्या होगा? जो मल्टी टैलेंटेड होगा वो फ्लेक्सिबल होगा, ठीक है। वो जो आपने सुना है ना दोस्तों कि जब पेड़ पे क्या, जब पेड़ पे फल लग जाते हैं तो वो झुक जाता है। तो अगर जो मल्टी टैलेंटेड होगा, वो वर्सेटाइल होगा ना, वो फ्लेक्सिबल होगा, है ना। वो कॉम्प्लेक्स टाइप का इंसान नहीं होगा कि छोटी छोटी बातों पे लड़ जाना, ठीक है, उसे झेलना आएगा कि कैसे हम झेल कर बाहर निकलेंगे, है ना। मल्टी टैलेंटेड, फ्लेक्सिबल, ठीक है। तो ये वर्सेटाइल का क्या हो दोस्तों, ये इसका साइनोनिम्स है। आपको बतलाना है कि इसका एंटोनिम्स क्या होगा, इसका एंटोनिम्स क्या होगा। पंकज, दिवेश, निशु, जयप्रकाश, सारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर सही कर रहे हैं। Thank you मेरे लल्ले, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, प्यारा प्यारा। सारे बच्चे ने इस क्वेश्चन का आंसर क्या किया? Two is your correct answer. Two क्या होगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर होगा वर्सेटाइल, मल्टी टैलेंटेड, फ्लेक्सिबल, ठीक है, सॉरी फ्लेक्सिबल, एल यहां पे जोड़ दीजिएगा, फ्लेक्सिबल। तो flexible, inflexible, is it okay my dear? Next question के पास चलिए। Next question, please keep in mind and do it first. हाँ दोस्तों, इस ये पैसेज को मुझे समझाना पड़ेगा, आइए हम समझा देते हैं। आइए इस पैसेज को हम लोग बढ़िया से समझ लेते हैं, उसके बाद इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे, ठीक है। चलिए, करा the great stupa at Sanchi. Sanchi का स्तूप के बारे में सुना है ना, is one of the oldest stone structure in India. मतलब बहुत ही इंडिया का क्या है, पुराना स्ट्रक्चर है ना, स्ट्रक्चर है। इट वाज ओरिजिनली कमीशन्ड, है ना, इस पर मतलब सिंपल सी बात है, दावा, मतलब कमीशन मींस दावा ठोकना, या फिर कह सकते हैं मतलब उस पर राज करने की सिंपल सी बात है। इंपेरर अशोका, है ना, emperor Ashoka, it was originally commissioned के द्वारा किया गया, किसके द्वारा किया गया? अशोका के द्वारा किया गया। In the third century BC, है ना, कब? थर्ड सेंचुरी बीसी में, है ना, थर्ड सेंचुरी बीसी में दोस्तों इसको कमीशन किया गया। कमीशन का मतलब ला, लाया गया, है ना, इसको क्या किया गया, लोगों के समक्ष रखा गया या फिर बनवाया गया, जो आप बोल सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। इट्स न्यूक्लियस, न्यूक्लियस मींस दोस्तों पार्ट, न्यू, ठीक है। न्यूक्लियस क्या होता है? न्यूक्लियस आपने इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन में पढ़ा होगा कि इलेक्ट्रॉन टू एन स्क्वायर के फॉर्म में क्या करता है, रिवॉल्व करता है। टू एन स्क्वायर के फॉर्म में क्या करता है, रिवॉल्व करता है। लेकिन बाकी जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं वो कहां होते हैं, है ना, बोर्स का जो ला था ना, आपने पढ़ा होगा बोर्स का ला, है ना, केमिस्ट्री में। तो केमिस्ट्री में बोर्स के ला में क्या पढ़ा होगा दोस्तों, हमारा जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है वो क्या होता है, आपके न्यूक्लियस में होता है। और पूरे एटम का जो मास होता है दोस्तों वो कहां होता है, पूरे एटम का जो मास होता है वो पूरी तरह से, है ना, आपका न्यूक्लियस में होता है। ये आपने पढ़ा होगा। तो वही चीज यहां पे बोला रहा है, कह रहा है कि इट्स न्यूक्लियस Fill in the blanks, a simple hemisphere brick structure, जो उसका नींव था, है ना, जो उसके क्या थे, जो नींव थे दोस्तों, वो क्या है, क्या है दोस्तों, वो क्या है, a simple hemispherical, a simple hemispherical, है ना, brick structure build the relics of Buddha, है ना, कि बुद्धा के जो मतलब बुद्धा का जो स्ट्रक्चर था ना दोस्तों, उसी के, उसी का यूज करते हुए, है ना, कहीं ना कहीं बुद्धा के क्या हो सर, कुछ रिप्लिक्स का मतलब अवशेष, उसके पार्ट, ठीक है, उस बुद्धा के कुछ पार्ट्स को ही यूज करते हुए दोस्तों उन्होंने क्या किया, इस स्ट्रक्चर को तैयार किया है। इट वाज क्राउन्ड बाय, है ना, छतरी, है ना, आप देखिएगा ऊपर एक छतरी लगा होगा, ठीक है, it was crowned by a chhatri and parasol like symbolising high rank, मतलब एक बहुत हाई रैंक शो कर रहा है, which was to the honour and shelter the relics. Relics का मतलब दोस्तों दो अर्थ होता है, एक तो निशानी होता है और एक रिलिक्स का मतलब क्या होता है, अवशेष भी होता है। यहां पे हम यूज कर रहे हैं अवशेष के सेंस में, यहां पे किस सेंस में यूज कर रहे हैं, अवशेष के सेंस में यूज कर रहे हैं, है ना, अवशेष, इज इट ओके। जैसे हम रेसिड्यू बोलते हैं, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, रेसिड्यू, ठीक है, रेसिड्यू, ठीक है। और यहां पे यूज कर रहे हैं साइन के रूप में, साइन का मतलब निशानी, ठीक है। अब ये था पैसेज, आपको बताओ फाइव नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सारे बच्चे इस क्वेश्चन का फाइव का आंसर बाई करके रखे हुए हैं, क्या बात है, क्या बात है, है ना। The great stupa at Sanchi is one of the oldest stone structures in India. It was originally commissioned, मतलब क्या हुआ, ओरिजिनली बनाया गया था किसके द्वारा सर, एम्परर अशोका के द्वारा। कब, थर्ड सेंचुरी में के द्वारा बनाया गया था। सेंटेंस पैसिव वॉइस में होगा, पैसिव वॉइस में हम क्या यूज करते हैं, बाई प्रीपोजिशन का यूज करते हैं। तो यहां पे क्या हो जाएगा, A is, B is your correct answer. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए क्या कर रहा है। यहां पे हमने बाई यूज कर लिया, ठीक है, by third century BC. Its nucleus, है ना, a simple hemispherical brick structure, क्या उसका न्यूक्लियस देता है, उसका न्यूक्लियस रखता है, है ना, इट्स न्यूक्लियस वाज, या फिर उसका जो बेस है, है ना, उसका जो बेस है, उस पूरे स्ट्रक्चर का जो बेस है, है ना, वो क्या है, a simple hemispheric, simple hemispherical brick structure build of relics of Buddha, है ना, बुद्धा के स्ट्रक्चर, बुद्धा के क्या है सर, प्रारूप का ही वो क्या है, एक रूप है, ठीक है, ये कह रहा है, मतलब वो रखता है, रखने का तो नहीं कहेगा, है ना, केप्ट रखता है, नो, है ना, वेयर, वेयर तो होगा ही नहीं दोस्तों, क्योंकि इट्स न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस तो यहां पे सिंगुलर है, सिंगुलर है तो यहां पे वर का भी यूज नहीं होगा। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, was is your correct answer, was is your correct answer. सारे बच्चे आप लोग जितने भी स्टूडेंट्स हैं, ध्रुवराज बहुत बढ़िया, आशीष बेटा बहुत बढ़िया, जयप्रकाश, चलो Babli, Anamika, thank you so much my dear. तो आपने यहां पे क्या किया, इट्स न्यूक्लियस वाज, है ना, क्या, it, its nucleus was a simple hemispherical brick structure build, है ना, the relics of Buddha, Buddha के ही प्रारूप पे बनाया गया था। तो भैया क्या बनाया गया था, अब आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं दोस्तों, फटाफट आप आंसर कीजिएगा, डू इट फास्ट, जल्दी जल्दी। हमने पैसेज को समझा दिया है, आपने यहां पे बाय यूज किया, यहां पे आपने वाज यूज किया, आगे बढ़ेंगे, है ना। Brick structure build of, build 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 build, है ना। अब बताओ, अच्छा यहां पे बताओ बुद्धा, अब यहां पे बताओ क्या प्रीपोजिशन होगा, बिल्ड क्या होगा, असाइड, असाइड का मतलब क्या होता है, अलग कर देना। बिल्ड असाइड क्या मतलब, मतलब बुद्धा से अलग कर दिया गया, इसका यूज करते हैं हम अलग करने के सेंस में। इनटू का, का मतलब क्या होगा, उसके अंदर रख देना, तो यह भी पॉसिबल नहीं कि बुद्धा के अंदर आप रखोगे, ठीक है, तो यह भी गलत। Build about, this is also wrong. Build over, मतलब बिल्ड ओवर का मतलब देखो, ओवर जो वर्ड है ना दोस्तों, ये बात आप ऑलवेज याद रखेंगे, अगर कभी भी आपके एग्जाम्स में अगर ये सब वर्ड्स अगर यूज हो तो बिल्ड्स, अगर कभी भी ओवर प्रीपोजिशन का यूज करते हैं तो ये कवरिंग के लिए यूज किया जाता है, किसी चीज को कवर करने के लिए, है ना, कि आपने उसके पूरे चीजों को क्या कर लिया, आपने कवर कर लिया। तो ऐसे कंडीशन में आप क्या करते हो, है ना, जैसे I put a shawl, I put a shawl over my shoulder या over my head, over my head. अब दोस्तों इसका मतलब क्या है कि आपने कवर कर लिया, क्या कर लिया, कवर कर लिया, अपना हेड को किससे कवर कर लिया, एक शॉल से कवर कर लिया। अब यहां भी वही चीज बोला जा रहा है कि was the simple hemispherical brick structure, है ना, the relics of Buddha build over, मतलब क्या हुआ, कह रहा कि बुद्धा के ऊपर ही बनाया गया, बुद्धा को ही कवर किया गया है। तो दोस्तों यहां पे क्या होगा, यहां पे build over is your correct answer, है ना, उसको कवर करने की कोशिश किया जा रहा है। Is it okay my dear? तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, आपका 4 is your correct answer. Okay, next question के पास चले, फटाफट आप आंसर कीजिए। आपने यहां पे क्या यूज किया था दोस्तों, आपने यहां पे यूज किया था बाई, यहां पे आपने यूज किया वॉज, यहां पे आपने यूज किया ओवर। अब आगे बताएंगे, है ना, the relics of Buddha it was crowned, उस पे क्राउन किया गया है बाय द छतरी, किसके द्वारा, छतरी के द्वारा, and a para, a parasol like, like, like क्या, लाइक ब्रीज, लाइक है ना, कंड्यूल्ड वॉल स्ट्रक्चर, क्या होगा, डू इट फास्ट, जल्दी जल्दी बताएंगे।
देखो देखो ये जो वर्ड होता है ना कंड्यूट, कंड्यूट जो वर्ड है आपको अगर नहीं पता तो मैं बता देता हूं, ठीक है। इसका मतलब होता है जैसे कोई, कोई ऐसा पाइप होना जिससे कोई पानी निकल दे, ठीक है। मतलब इधर से आपने क्या हुआ, आपने हम जिससे क्या करो, जिसके द्वारा, जिसके थ्रू क्या कर सकते हैं, पानी लेके जा सकते हैं, ठीक है। या फिर जो वायरिंग होता है ना, वायरिंग, वायरिंग आप देखे होंगे कि एक वायर होता है और वायर जैसे कॉपर वायर होता है, उस पर रैपिंग लगाया जाता है। किसका रैपिंग लगाया जाता है? रैपिंग लगाया जाता है दोस्तों, आप देखिएगा प्लास्टिक की रैपिंग लगाई जाती है और उसके अंदर से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है। इलेक्ट्रॉन क्या होता है, फ्लो करता है, और इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है इसीलिए तो इलेक्ट्रिसिटी भी फ्लो करता है। तो ये, ये जो है ना, इसको बोलते हैं, ये जो पाइप है इस प्रकार के जो सिस्टम है उसको बोलते हैं कंड्यूट, ठीक है। बाकी दोस्तों आपको सारा वर्ड पता है, है ना। क्या है बताओ, ये पैरासोल लाइक स्ट्रक्चर होगा ना, पैरासोल लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये क्या होगा यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा, स्ट्रक्चर होगा करेक्ट आंसर, ना कि कोई पाइप होगा, ठीक है। बाकी दोस्तों अब वॉल तो आप समझ ही सकते हैं, ब्रिज तो समझ ही सकते हैं, ये दोनों आंसर नहीं होता। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद। चलिए दोस्तों बताइए क्या होगा। तो आपने दोस्तों फिर से मैं बताता हूं, यहां पे आपने यूज किया बाई, यहां पे आपने यूज किया दोस्तों वॉल्स, आपने यहां पे यूज किया ओवर, यहां पे आपने यूज किया स्ट्रक्चर। अब आगे बता दो, है ना, कह रहा है दोस्तों parasol like structure symbolising high ranks, है ना, हाई रैंक को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। Which was informed to honor, which was predicted to honor, which was outline. Outline का मतलब क्या होता है, टू ड्रॉ। आउटलाइन का मतलब होता है टू ड्रॉ, ठीक है, किसी चीज को ड्रा करना, बनाना। प्रिडिक्ट का मतलब आगे क्या क्या करना, प्रिडिक्शन करना, ठीक है। इन्फॉर्म, इंटेंडेड, इंटेंडेड का मतलब क्या है दोस्तों, इंटेंड जो वर्ड है इसका मतलब यह है कि आप किसी चीज को to have a plan. Intend का मतलब है कि कुछ पर्पस होना, टू हैव अ प्लान और पर्पस, है ना, कुछ तो उद्देश्य है, कोई उद्देश्य के साथ होना, है ना। तो कह रहा है दोस्तों, क्या कह रहा है, a parasol like structure symbolising high rank which was, जो है क्या है भाई, है ना, intend to honour, intend to honour क्या है भाई, ऑनर का क्या है, ये पर्पस है। ये क्या बतलाता है, ये बतलाता है ऑनर को रिप्रेजेंट करता है। ये जो पैरासोल लाइक जो स्ट्रक्चर है वो किस चीज को रिप्रेजेंट करता है, ये ऑनर को रिप्रेजेंट करता है। ये क्या, ऑनर एंड शेल्टर रेलिक्स, है ना, ऑनर और शेल्टर रेलिक्स को क्या करता है, ये रिप्रेजेंट करता है, उसको शो करता है, उसको क्या करता है, वो दिखलाता है, उसके पर्पस को सर्व करता है। ठीक है, तो यहां पे क्या होगा, intended is your correct answer. Is it okay my dear, is it okay? फटाफट हो गया मेरे भाई, ओके चलिए बहुत बढ़िया। तो हमारा ये क्या हुआ, क्लोज टेस्ट खत्म हुआ। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के पास। क्या कर रहा है, ग्रामेटिकल एरर्स आपको ढूंढना है। ओ dear, the audio is one of the channels, the audio in one of the channel on television is not clear at all, is not clear at all. तो बताइए दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑन टेलीविजन पे गलत है, ओ डियर द ऑडियो पे गलत है, is not clear at all पे गलत है, या फिर वन ऑफ द चैनल पे गलत है? बताइए, बताइए मेरे दोस्तों। वन एनी ऑफ नाउन वर्ब, ठीक है। अगर कभी ऐसा स्ट्रक्चर आए तो ये जो नाउन होता है दोस्तों ऑलवेज क्या होता है, प्लूरल होता है। वर्ब जो होता है ऑलवेज क्या होता है, सिंगुलर होता है। क्योंकि आपने पढ़ा होगा अगर नॉन प्रीपोजिशन, नॉन प्रीपोजिशन और इस तरह से दोस्तों आगे जाकर के क्या होगा, अगर वर्ब हो तो प्रीपोजिशन के पहले वाला जो नाउन होगा, प्रीपोजिशन के पहले वाला जो नाउन होगा वो सेंटेंस का सब्जेक्ट होगा। अगर यह सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर, अगर यह प्लूरल तो वर्ब भी क्या होगा, प्लूरल। अब आगे देखिए यहां पे, यहां पे क्या हो रहा है, वन का यूज किया जा रहा है, तो वन ऑफ द चैनल्स, इसका मतलब चैनल क्या होगा, एक से अधिक होगा, उसमें से एक की बात कर रहा है, उसमें से एक की बात कर रहा है, तो इसका मतलब यहां पे चैनल के जगह पर क्या होना चाहिए था, चैनल्स होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था, चैनल्स होना चाहिए था। Okay, is it okay my dear?
Yes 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 Akash ji यही है। आगे बढ़िए, आगे चलते हैं दोस्तों। एनोडाइन एक वर्ड है दोस्तों, इसके क्या बताना है आपको, साइनोनिम्स बतलाना है। एनोडाइन, डू इट फास्ट, बताइए भाई, पानी यहाँ पे। एनोडाइन बताइए दोस्तों जल्दी जल्दी, डू इट फास्ट। एनोडाइन का मतलब होता है नॉट डेंजरस, ठीक है। एनोडाइन का मतलब होता है नॉट डेंजरस, ठीक है, जो डेंजरस नहीं है, जो खतरनाक नहीं है, है ना। हार्मफुल का मतलब आप समझ रहे हैं, हॉस्टाइल दुश्मनी, है ना, आपने किसी से दुश्मनी ले लिया, हॉस्टाइल जिसको आप बोल रहे हो, ठीक है, तो वो हो गया हॉस्टाइल। एग्रेसिव, एंटागोनिस्टिक, एंटागोनिस्टिक, तो ये सारे वर्ड आपने यूज किया होगा। गिगेंटिक मतलब वेरी लार्ज, गिगेंटिक मतलब वेरी लार्ज, ठीक है। अब बताओ इसका आंसर क्या होगा। कुछ बच्चे इसका आंसर डी बोल रहे हैं, कुछ बच्चे इसका आंसर ए बोल रहे हैं। बिनिग्न का मतलब भी होता है दोस्तों, बिनिग्न B E N I G N, है ना, इसका मतलब भी होता है नॉट डेंजरस, नॉट डेंजरस, ठीक है। तो हार्मफुल समझ गया, हॉस्टाइल समझ गया, गिगेंटिक, बिनिग्न और एनोडाइन, ठीक है। अब दोस्तों एनोडाइन का मतलब नॉट डेंजरस, जो खतरनाक नहीं है, है ना, बिनिग्न मतलब जो खतरनाक नहीं है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका, टू हो जाएगा, क्योंकि आपसे क्या पूछा जा रहा है, साइनोनिम्स पूछा जा रहा है। क्या पूछा जा रहा है आपसे, साइनोनिम्स पूछा जा रहा है। तो जब साइनोनिम्स पूछा जा रहा है तो आप क्या करेंगे, आप समझेंगे कि इन दोनों शब्दों के क्या हो रहा है, मतलब जो है वो सिमिलर है। हार्मफुल अलग वर्ड है, हॉस्टाइल अलग वर्ड है, गिगेंटिक अलग वर्ड है। इज इट ओके? तो प्रिंस मेहता आपने गलत कर दिया था, कुंदन जी आपका सही था, है ना, टुडे जीके आपका भी सही है, जयप्रकाश शर्मा आपका भी सही है, आशीष आपका भी सही है। अगला क्वेश्चन के पास चलते हैं। क्या बात है, बताइए, इसको पढ़िए दोस्तों और आप इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे। Do it fast.
चलिए फटाफट आंसर कीजिए। क्वेश्चन नंबर 12 जो भी है 12 ही होगा। तो क्वेश्चन नंबर 12 दोस्तों आप लोग समझिएगा इसको बढ़िया से, है ना। Mulla Nasruddin opened a hair cutting salon. अब देखो सबसे पहले ऑप्शन को पढ़ो, क्या कर रहा है, बी सी ए डी, मतलब आपको क्या फाइंड करना है, find out the first sentence, है ना। क्या ढूंढना है, फर्स्ट सेंटेंस ढूंढ लो, आपको सब कुछ पता चल जाएगा, ठीक है। अब देखो समझने की कोशिश करना, करा being the first day, being the first day a lot of people come, मतलब ये भाई सबसे पहले तो क्या करेगा, सैलून खोलेगा, उसके बाद पहला दिन बहुत सारे लोग आएंगे, ऐसा कुछ होगा ना, ऐसा कुछ होगा। तो इसका मतलब यह है दोस्तों, इसका मतलब यह है कि यहां पे ए के बाद क्या आएगा, डी का कॉम्बिनेशन बनेगा। ए और डी के बीच में क्या बनेगा, एक कॉम्बिनेशन बनेगा। दिख रहा है आप सभी को कहीं पे? देखिए Mulla Nasruddin opened a hair cutting salon and was ready to welcome his customer. और वो तैयार था क्या हुआ सर, अपने कस्टमर को क्या करने के लिए, welcome करने के लिए। बीइंग द फर्स्ट डे, है ना, फर्स्ट डे मतलब पहले दिन पर क्या है, a lot of people come, came, आए, and among them was a man in his early fifties with a flowing beard, मतलब अच्छे खासे बियर्ड नहीं थे, है ना, अच्छा नहीं लग रहा था। उसमें से एक व्यक्ति आया, है ना। अब देखो उसके बाद देखना क्या हो रहा है, उसके बाद क्या रहा है, बी में आ जाइए। Mulla said, Mulla he said sleep, क्या हो सर, स्लीपिसली, है ना, he said, उसने क्या कहा, ये जो व्यक्ति है ना, उसने ओल्ड जो 50 इयर्स का व्यक्ति था, मुल्ला ही सेड, क्या हो सर, किसने कहा, इसने किससे कहा, इससे कहा, है ना, my wife is coming home today, है ना, आज मेरी वाइफ क्या आ रही है, घर आ रही है, है ना, तो प्लीज जरा अच्छा चिट्टा बड़ा बढ़िया अच्छा से बना दो भाई, है ना। तो अब उसके बाद दोस्तों क्या आ गया, उसके बाद आ गया सी, है ना, just take out all the grey strands from his beard and make me look very young. और क्या करो, जो पके हुए जो खराब जो बाल हैं उसको मेरे बियर्ड से निकाल दो और मैं थोड़ा क्या दिखूंगा, थोड़ा यंग टाइप का दिखूंगा। तो भैया इसका आंसर क्या हो गया आपका, C is your correct answer, C is your correct answer.
Okay my dear, is it okay? तो प्लीज आप समझिएगा यहां पे कैसे सीक्वेंस बन रहा है। पहला सीक्वेंस आप अगर इतना पकड़ लोगे कि ए के बाद क्या आ रहा है, डी आ रहा है, ए के बाद क्या आ रहा है, डी आ रहा है, अब हो गया भाई, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब इतना से जैसे ही पता चल गया ए और डी का बीच में कॉम्बिनेशन बन रहा है, आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन के पास चलिए। हाँ क्या बात है, क्या बात है। वर्ड है दोस्तों नेबुलस, है ना, क्या वर्ड है, नेबुलस, ठीक है। अब नेबुलस जो वर्ड है वो नेबुला से बना है, N E B U L A. और ये जो वर्ड है दोस्तों ये सेलेस्टियल बॉडी के सेंस में आता है, जो क्लियरली नहीं दिखता है, है ना, एक प्रकार का समझो कि ये क्लाउड टाइप का होता है, तो इसको बोलते हैं ऑब्सिक्यूर। इसका जो मीनिंग होगा O B S C U R E, या फिर बोल सकते हैं ट्रांसल्यूसेंट, ट्रांसल्यूसेंट, या बोल सकते हैं नॉट क्लियर, ठीक है। तो ये वर्ड आप लोग यूज कर सकते हैं इसके लिए, ठीक है। अब इसका है दोस्तों common, familiar, mutual. Mutual means क्या होता है, देखो म्यूचुअल और कॉमन जो वर्ड है दोस्तों, हम लोग ये याद करते हैं, कॉमन जो वर्ड यूज करते हैं हम अपने फ्रेंड्स के लिए यूज करते हैं, है ना। जब कोई दो व्यक्ति के बीच में, सिर्फ दो व्यक्ति के बीच में अगर कोई दोस्तों अगर इंटर रिलेशनशिप अगर दिखाना हो तो हम सिर्फ वहां पे म्यूचुअल बताते हैं, जैसे म्यूचुअल रिलेशनशिप, है ना। हम अक्सर देखो हम अमेरिकन जो आप देखिएगा फेसबुक पे दोस्तों लिखा होता है म्यूचुअल फ्रेंड, ठीक है, वो रॉन्ग होता है, म्यूचुअल फ्रेंड नहीं होना चाहिए, है ना, होना चाहिए था वहां पे दोस्तों कॉमन फ्रेंड। अब देखो कहोगे सर कि म्यूचुअल फ्रेंड कैसे, उतना बड़ा फेसबुक कंपनी है, गलत कैसे करेगी? अरे भाई वो फेसबुक जो कंपनी है वो अमेरिकन कंपनी है और हमको इंग्लिश पढ़ रहे हैं, हम ब्रिटिश इंग्लिश पढ़ रहे हैं, हमें अमेरिकन इंग्लिश से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब अमेरिकन इंग्लिश में कॉमन म्यूचुअल फ्रेंड सही हो सकता है, लेकिन ब्रिटिश इंग्लिश में दोस्तों म्यूचुअल फ्रेंड सही नहीं होता है। म्यूचुअल फ्रेंड की जगह पर हम लोग क्या बोलते हैं, कॉमन फ्रेंड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कॉमन फ्रेंड्स बोलते हैं, ठीक है, कॉमन इंटरेस्ट बोलते हैं, ठीक है, म्यूचुअल एग्रीमेंट बोलते हैं, क्योंकि एग्रीमेंट दो लोगों के बीच में होगा, ठीक है। अब आपको पता है नेबुलस मतलब क्या होता है, नेबुला शब्द से आया, तो नेबुला क्या होता है, मतलब एक्चुअली नेबुला जो वर्ड होता है ना दोस्तों, इसका मतलब होता है कि जो, जो मतलब जो प्लेनेट होते हैं और प्लेनेट के जो इर्द गिर्द पूरा क्या होता है, ऐसा मतलब पूरा अंधेरा टाइप का क्या होता है, मतलब कह सकते हैं डस्ट जो पार्टिकल होता है ना, डस्ट पार्टिकल पूरी तरह से जो फैल जाता है उसको नेबुला कहा जाता है, ठीक है। तो उसका मतलब वो क्लियरली नहीं दिखता है, ठीक है। अब वो क्लियरली नहीं दिखता है, उसी से आ गया वर्ड ये ऑब्स्क्यूर, धुंधला दिखना, ट्रांसल्यूसेंट धुंधला दिखना, नॉट क्लियर। अब इसका जो आपको एंटोनाइम्स की बात कर रहा है, एंटोनाइम्स आप इसका क्या कर देंगे, क्लियर कर देंगे।
जो भी बोलिए आकाश, ठीक है, एक वर्ड के एक मतलब अर्थ नहीं होता, बहुत सारे अर्थ होते हैं, ठीक है। आगे चलिएगा, नेक्स्ट वर्ड का a small room where dishes were washed, इसको क्या बोलते हैं? Anti room. एंटी रूम पता है क्या होता है? मान लो दोस्तों एक घर है तुम्हारा बना हुआ, ठीक है, अब यहां पे दोस्तों एक पूरा बालकोनी इस पूरा ऐसे बनाया हुआ है, है ना, और इस घर में आप एंट्री ले रहे हो, कैसे ले रहे हो? इसके थ्रू आप जा रहे हो, तो इसको बोलेंगे मेन रूम, है ना, और इसको बोलेंगे क्या बोलेंगे? एंटी रूम बोलेंगे। क्या बोलेंगे? एंटी रूम। मतलब जिस रूम से होकर के आप मेन घर में जाते हो उसको बोलते हैं एंटी रूम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एंटी रूम बोलते हैं। अच्छा, पेंट्री वर्ड आपने सुना होगा। पेंट्री वर्ड कब सुना होगा? जब आप कभी सफर किए होंगे ट्रेन में, तो जो खाना जहां पे बनता है, स्मॉल टाइप ऑफ रूम, है ना, तो जहां पे क्या होता है सर, फूड बनाया जाता है, खाना बनाया जाता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? पेंट्री बोलते हैं। Larder, L A R D E R, ये पेंट्री का ही दोस्तों ये क्या है दोस्तों, ये साइनोनिम्स है, है ना। लार्डर जो वर्ड है ये पेंट्री का ही दोस्तों साइनोनिम्स है। जहां पे खाना बनता है उसी को हम लोग लार्डर भी बोलते हैं या पेंट्री भी बोलते हैं, ठीक है, कुकिंग हाउस भी बोलते हैं, ठीक है। ओके जी आकाश, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ओके, तो ये क्या हुआ? लार्डर। अब देखो दोस्तों, अस्क्लेरियम मतलब दोस्तों ये जो वर्ड होता है जहां पे खाना बनाने के बाद जो बर्तन धोए जाते हैं उसे ये वर्ड्स कहा जाते हैं, है ना, अस्कलरी, ठीक है। तो ये जो होगा करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? आपका D is your correct answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के पास चलते हैं दोस्तों। करा earthquake inspection, earthquake inspection that the two ancient building that remained intact after the Hiroshima Hiroshima bombing in Tokyo would not be withstand a, a strong tremor. Tremor means, tremor means होता है दोस्तों कांपना, है ना, वाइब्रेट, ठीक है। इज इट ओके? तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। रिवेल, रिवेल का मतलब होता है कुछ बाहर निकल कर आना, है ना।
पुट आउट द सीक्रेट जिसको आप बोल सकते हो। अच्छा, फिर क्या है? रिज्यूम। रिज्यूम जो वर्ड है जिसको मतलब कहते हैं भाई रोक देना, है ना। कोई कार्य चल रहा है, आप उसे रोक दिए, उसे क्या कर दिए, रिज्यूम कर दिए। रिट्रैक्ट का मतलब क्या होता है? रिट्रैक्ट का मतलब है कि भाई आप ये बोल सकते हो, देखो ये सब सिंपल सा वर्ड है, कोई बहुत ही क्या हो सर हार्ड वर्ड नहीं है। आप ये सब हम लोग आमतौर पे बोलचाल की भाषा में भी बहुत बार यूज करते हैं, ठीक है। To take back an offer, ठीक है, सिंपल सी बात है दोस्तों। यहां पे क्या आएगा, ये जो फोर होगा ना, ये करेक्ट आंसर होगा। आप सारे बच्चे जान रहे होंगे। रिवेल का मतलब है कि कुछ ऐसा चीज जो छुपा हुआ था वो बाहर निकल करके आया, ठीक है। अब चूंकि हिरोशिमा और नागासाकी की बात हो रहा है, है ना, और चूंकि इंस्पेक्शन की बात हो रहा है, तो इंस्पेक्शन में क्या होगा, कुछ निकल करके ही बाहर आएगा, है ना, कुछ छुपे हुए गुप्त राज क्या आएंगे, बाहर निकल कर आएंगे। तो सिंपल सी बात है दोस्तों। यहां पे आगे चलिए, क्वेश्चन नंबर ये है ना, सेलेक्ट द वर्ड, है ना, करेक्टली स्पेल्ड। कौन सा ऐसा वर्ड है जिसको करेक्टली स्पेल्ड किया गया है, है ना, बताइए। बहुत बढ़िया से जल्दी जल्दी इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे। Impeccable, I M P E C C A B L E, impeccable. Do it fast, जल्दी जल्दी बताएंगे दोस्तों। सारे बच्चे इसका आंसर ए बोल रहे हैं। सबको लग रहा है कि इंप्रेसिबल का जो वर्ड है ना वो उसका स्पेलिंग सही है। देखो ये तो सही है, ये बात सही है, ठीक है, लेकिन दोस्तों यहां पे I M P R E S I O N A B L E, तो करेक्टली स्पेल्ड पूछा था, तो ये भी सही है, ठीक है। एक्चुअली यहां पे लिखा हुआ था डबल एस लिखा हुआ था, एस एस लिखा हुआ था, लेकिन जिसने टाइप किया उसने क्या कर दिया, एस को हटा दिया, ठीक है। तो ये वजह से क्या हुआ, ये आपका क्वेश्चन सही हो गया। इसका मतलब हुआ इजी टू इंप्रेस, इसका मतलब होता है इजी टू इंप्रेस।
easy to impress. Impeccable जो वर्ड है दोस्तों, ये भी वर्ड सही है। आपको मैं बता दूं for your kind information, impeccable जो वर्ड है इसमें भी क्या है दोस्तों, इस ये भी सही है वर्ड है, और इसका मतलब है परफेक्ट। इसका मतलब है परफेक्ट, मतलब वो व्यक्ति, वो बंदा जो क्या हो पूरी तरह से परफेक्ट हो, है ना, having no fault, having no fault, having no fault, जिसमें कोई भी कमी नहीं हो, कोई गलती नहीं हो, है ना। अब ये जो वर्ड है दोस्तों, सस्पेक्टेबल जो वर्ड है, ये दोस्तों गलत लिखा हुआ था, ठीक है। अब ये क्या है, एस यू सी लिखा हुआ है, यहां होना चाहिए था एस यू एस। फिर से देख लेंगे, S U S, S U S C E P T I B L E, इसका मतलब होता है इजीली इन्फ्लुएंस्ड, इजीली इन्फ्लुएंस्ड, ठीक है। लिख ही देता हूं तुम सभी को, इजीली इन्फ्लुएंस्ड, ठीक है। तो यहां पे यूज करेंगे एस यू एस यूज करेंगे सी के जगह पे, ठीक है। Is it okay my dear, is it okay? और यहां पे देखिए प्रोपेंसिटी, प्रोपेंसिटी, प्रोपेंसिटी का मतलब क्या होता है? प्रोपेंसिटी का मतलब होता है दोस्तों प्रोडक्टिव टेंडेंसी, मतलब ये कह सकते हैं कि आ, ये बोल सकते हैं फायदा, है ना, प्रॉफिट, है ना, क्या बोल सकते हैं, प्रॉफिट, है ना। और यहां पे क्या होगा, सी I T Y की जगह पर दोस्तों एस I T Y होगा, है ना। प्रोपेंसिटी में दोस्तों प्रॉफिट, लाभ के सेंस में यूज करेंगे, है ना, जो क्या होगा, लाभान्वित, जो लाभ से रिलेटेड होगा, ठीक है। तो एक है दोस्तों इंप्रेशनेबल, मतलब क्या है, इजी टू इंप्रेस, किसी को बहुत आसानी से इंप्रेस कर सकते हैं। यहां पे दोस्तों वर्ड है इंपैक्टेबल, इंपैक्टेबल का मतलब होता है परफेक्ट, हैविंग नो फॉल्ट, है ना। सस्पेक्टेबल का मतलब होता है इजीली इन्फ्लुएंस्ड, जिसको हम आसानी से क्या कर सकते हैं, इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। और प्रोपेंसिटी का मतलब होता है कि प्रॉफिट, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के पास। करा क्या, the police was able to find the guilty. क्या हुआ सर, पुलिस जो थी वो एबल थी क्या करने के लिए, है ना, गिल्टी को फाइंड करने के लिए। But the big fish escaped, escaped का मतलब छुप गया, लेकिन जो बड़ी मछली थी ना वो छुप गया।
अमन जी वोकैब की क्लास दोस्त आपको डेली एवरी डे साढ़े छह बजे से आपको सात बजे तक होती है। आप लोग ज्वाइन नहीं करते हो तो फिर ये आपकी गलती है, ठीक है। तो बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? क्या होगा दोस्तों? करा कि the police was able to find the guilty. क्या था दोस्तों? एबल था गिल्टी को फाइंड करने के लिए, लेकिन the big fish, the big fish related to है ना main leader, large size one नहीं है ना, पंप्ड मेन मतलब नहीं, और टॉल पीपल भी नहीं। तो ये सारे दोस्तों ये बात आप एक बार समझ लेंगे। इज इट ओके? आगे बढ़ा जाए, कोई दिक्कत मेरे भाई? आगे चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के पास। क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18 करा क्या? सेलेक्ट द, यहां पे क्या करना है दोस्तों, आपको सेलेक्ट करना है डायरेक्ट स्पीच। क्या करना है? डायरेक्ट स्पीच, है ना। लिखा हुआ क्या दोस्तों? Kriti asked me, Kriti asked me if I had watched. अब देखो ये कुछ भी क्वेश्चन रहे, आप लोग दो बात समझ लो कि अगर यहां पे इफ लगा हुआ है तो इसका मतलब इसमें क्वेश्चन मार्क होगा, और यहां पे हैड वॉच्ड लिखा हुआ है तो जरूर रहा होगा हैव वॉच्ड, हैव वॉच्ड रहा होगा। यहां पे क्या रहा होगा? सब्जेक्ट रहा होगा। अब दोस्तों यहां पे लिखा हुआ है हैड वॉच्ड, यहां पे लिखा हुआ है हैड वॉच्ड, यहां पे लिखा हुआ है यू वॉच, और यहां पे लिखा हुआ है डिड। तो इसका एक तो होता है, एक तो हम पास्ट इंडिफिनिट को भी पास्ट परफेक्ट में चेंज करते हैं। तो अब देखिए डिड आई वॉच, तो डिड के साथ वॉच लिखा हुआ यह भी गलत है कि डिड के साथ ऑलवेज आपको पता होना चाहिए डू के साथ, डज के साथ और डिड के साथ क्या था दोस्तों, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। तो सबसे पहला जो आप गलती करेंगे वो आप ये करेंगे कि ऑप्शन नंबर ये गलत हो जाएगा। दूसरा गलती करेंगे दोस्तों, यू हैड वॉच्ड, अगर यू हैड वॉच्ड होगा तो लास्ट में क्वेश्चन मार्क नहीं होगा। क्वेश्चन मार्क होने के लिए हमें क्या होना चाहिए, ऑक्सिलरी वर्ब पहले होना चाहिए, उसके बाद सब्जेक्ट होना चाहिए, उसके बाद मेन वर्ब होना चाहिए।
ठीक है, तो ऐसा नहीं लिखा हुआ है तो भैया इसका मतलब क्या है, तब लास्ट में क्वेश्चन मार्क होगा, तो ऑप्शन नंबर ये भी चला गया। अब Kriti asked me had you watch the movie on television last night, है ना। अब देखो एक बात समझना, अब जब यहां पे दोस्तों अब देखिएगा, जब had you watched, had you watched लिखा तो लास्ट नाइट कैसे हो सकता है? हम लास्ट नाइट के लिए, लास्ट नाइट के लिए हम लोग कौन सा टेंस यूज करते हैं? पास्ट इंडेफिनिट यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? Past indefinite. आप इस पे ध्यान मत दीजिएगा दोस्तों, क्या यूज करते हैं? Past indefinite. प्रीवियस नाइट लिखा हुआ है तो लास्ट नाइट क्या होता है? Past indefinite. तो यहां पे हैड वॉच लिखा हुआ है पास्ट परफेक्ट, तो यह भी गलत हो गया। आपका सही क्या होगा? C is your correct answer. सारे बच्चे सी कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, प्यारा बच्चा, ठीक है, ओके, समझ में आ गया, ठीक है। तो चूंकि दोस्तों हैड वॉच लिखा हुआ, आपको देखो पास्ट परफेक्ट में दो कंडीशन में चेंज होगा, या तो पास्ट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में चेंज होगा, या तो पास्ट इंडेफिनिट पास्ट परफेक्ट में चेंज होगा, या तो प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में चेंज होगा। तो तीन कंडीशन है, तीनों कंडीशन को चेक कर लो, आपको आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है दोस्तों, the struggle for climate change must be prioritized, है ना, given that our population is increasing and not decreasing, है ना। करा है देखो, अवश्य रूप से क्लाइमेट चेंज को क्या होना चाहिए, प्रायोरिटी मिलनी चाहिए। तब तो ये सेंटेंस सही लग रहा है, जो सेंटेंस सही लग रहा है तो कुड क्या करता है? अरे कुड तो एबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है, पास्ट एबिलिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए हम कुड का यूज करते हैं। अब मे हैव तो क्या करता है, मे हैव का यूज हम लोग दोस्तों, हम लोग प्रोबेबिलिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज करते हैं। प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या है दोस्तों, हम किसी आशंका को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, तो यह भी गलत है ना। इज, तो ये तो क्या रहा है, ये प्रेजेंट के सिनेरियो की बात कर रहा है। अरे ये तो क्लाइमेट चेंज बहुत पहले से चलता हुआ आ रहा है और बहुत आगे तक चलने वाला है, ठीक है। तो ये सिर्फ प्रेजेंट की बात नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या करोगे, आप डी करोगे। मस्ट बी क्या हो सर, प्रायोरिटाइज। इसका मतलब क्या है कि आपको बहुत ज्यादा प्रायोरिटी देनी है, है ना। तो ये आपको समझ में आना चाहिए। ओके, इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के आंसर देखते हैं दोस्तों। यहां पे दोस्तों क्या है, the reporter asked the politician as a man, as a woman leader, what are some of the measure that you face, है ना। क्या रिपोर्टर ने क्या किया, रिपोर्टर ने पॉलिटिशियन से पूछा, है ना, एज अ वुमेन लीडर, है ना, एक वुमेन लीडर के रूप में what are the sum of the major, है ना, जो आपने क्या हुआ सर मेजर क्या फेस किया है, क्या क्रंचेज फेस किया है, कंटेस्ट फेस किया है, क्रैश, क्रैश का मतलब होता है इंसिडेंट, है ना, क्लंचेज फेस किया है, चैलेंज फेस किया है, कॉन्टेस्ट फेस किया है, ये आप क्या बोलना चाहेंगे यहां पे? Do it fast.
Question number 20, clutches, एक बच्चा पूछ रहा है, इसका मतलब होता है difficult situation, difficult situation, difficult situation, ठीक है। क्रंचेज, ठीक है, क्रंचेज मीन्स होता है difficult situation. Crash, incident, incident, ठीक है। चैलेंज, कंटेस्ट तो समझते हो, कंपटीशन। बताओ इसका आंसर क्या होगा? अरे यार ये सोचो ना तुम सभी, थोड़ा दिमाग तो लगाओ, ठीक है। यहां पे क्या होगा? Some of the major challenges, some of the major challenges that you face. अब यहां पे क्या होगा? कंटेस्ट की बात कर रहा है, अरे यही बोल रहा है ना, क्या पूछ रहा है? रिपोर्टर ने पॉलिटिशियन से पूछा कि एज अ वुमेन लीडर, है ना, एक वुमेन लीडर होने के नाते आप अपने इस लाइफ में क्या-क्या चैलेंजेस फेस किए। अब ये चैलेंजेस में डिफिकल्ट सिचुएशन भी आ जाएगा, इंसिडेंट भी आ जाएगा, एक्सीडेंट भी आ जाएगा, चैलेंजेस में दोस्तों कंटेस्ट भी आ जाएगा, उनको कंटेस्ट करना पड़ा, ये भी है। आप ये खुद सोचो ना, ये चैलेंज वर्ड जो है इसमें सब आ गया, शामिल हो गया, ये भी शामिल हो गया, ये भी शामिल हो गया, ये भी शामिल हो गया। हाँ, उनके पास डिफिकल्ट सिचुएशन भी आया होगा, उनको कंटेस्ट करने में, कंपटीशन करने में, है ना, एक मैन लीडर के रिस्पेक्ट में एक वुमेन लीडर को क्या करना पड़ता है, ज्यादा क्या करना पड़ता है, एनर्जी पुट, पुट ऑन करना पड़ता है, क्या करने के लिए, उसको हराने के लिए, ठीक है। तो आप ये समझो ना, इसमें क्या गया, चैलेंजेस में सारे चैलेंजेस आ गए। दीज आर चैलेंजेस बिफोर क्या हुआ, हर उनके समक्ष ये सारी चैलेंजेस थी। Okay okay my dear, next question के बाद चलिए। और हां, संडे की क्लास आना मत भूलना। संडे फिर से मैं बोल दे रहा हूं, संडे मेरे भाई आपको क्लास होगा 2 बजे से लेकर के 5 पीएम, 2 पीएम टू 5 पीएम, ठीक है। शाम में क्लास होगा, 3 टॉपिक पढ़ाऊंगा, रिलेटिव प्रोनाउन पढ़ाने वाला हूं, है ना। रिलेटिव प्रोनाउन को देखो, रिलेटिव प्रोनाउन आपने बहुत बार पढ़ा होगा, एक बार रिलेटिव प्रोनाउन आप पढ़ करके देखना, ठीक है, क्या फीलिंग आती है आपको पढ़ने में, वो एक अलग कंडीशन होगा, है ना। क्या दोस्तों यहां पे पैसिव वॉइस बनाना है, पैसिव वॉइस बनाना है। The batsman had hit the ball towards the क्या हुआ, बाउंड्री। अब देखो हैड हिट है तो इसका मतलब हैड बीन हिट होगा, क्या होगा, हैड बीन हिट, ठीक है। अब हैड बीन हिट है तो देखो कहां पे लिखा हुआ है, खत्म खत्म खत्म, आइए इसका आंसर ये हो गया 4। Is it okay Maurya ji, Akash, Amisha, ऋतिक, हरीश, सारे बच्चे ने आंसर कर लिया, आगे बढ़े। तो कैसे चीजों को बस थोड़ा सा दिमाग, मैंने आपको कहा था देखो कुछ कुछ चीजें तो आप एडवांस बन जाओ, ठीक है, ओके my dear. तो फटाफट आप तीन क्वेश्चन का आंसर कर लीजिए, बाकी जो बचे हुए तीन क्वेश्चन है इसका आंसर बताओ। ए पर्सन और thing that is the centre of attention, जो अटेंशन होगा उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं साइनोजर। क्या बोलते हैं दोस्तों? साइनोजर। आप लोग याद रखेंगे, वह व्यक्ति जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन होता है उसको क्या बोलते हैं? साइनोजर बोलते हैं। आगे चलिएगा दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद चलिएगा, टाइम हो चुका है इसलिए मैं बता रहा हूं दोस्तों, थोड़ा फास्ट चल रहा हूं, है ना। It is difficult to make out that they are twins because they do not resemble to. Resemble के साथ कभी भी प्रीपोजिशन टू का यूज नहीं करते हैं दोस्तों, रिजेंबल के साथ कभी भी प्रीपोजिशन टू का यूज नहीं करते हैं। R E S E M B L E, resemble के साथ टू प्रीपोजिशन का यूज नहीं होता। अब नहीं होता तो किस पार्ट में गलत हो गया? किस पार्ट में गलत हो गया? आपका डी पार्ट में गलत हो गया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद चलते हैं दोस्तों। यहां पे बोल रहा है कि भैया कौन सा वर्ड जो है, है ना, select the word which is incorrect spelling. किस वर्ड का दोस्तों यहां पे स्पेलिंग जो है वो इनकरेक्ट लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर क्या है दोस्तों? 24 है। अब 24 में दोस्तों आपको क्या करना है, आप देखिए यहां पे एम ई है ना, M E D I T A T I V E लिखा हुआ है। तो बस आपको क्या करना है, ई के जगह पर क्या कर देना है, आपको ई के जगह पर क्या करना है, आई कर देना है, है ना, एम आई डी आई है ना T A T I V. अब दोस्तों एप्रीहेंसिव, अपेंडेड, पेंसिव का दोस्तों सारे वर्ड का स्पेलिंग सही था। क्वेश्चन नंबर लास्ट में आप आ जाइए। क्वेश्चन नंबर लास्ट क्या कहता है दोस्तों, इसमें आपको करना है कि भाई क्वेश्चन नंबर कौन सा सही होगा। अब देखिए दोस्तों, अगर आपको इस सेंटेंस में अगर आपको समझना है तो सेंटेंस से स्टार्ट हो रहा है व्हेन से, कहां से? व्हेन से। अब देखो सी से स्टार्ट हो रहा है तो आपको क्या होगा, सी आपका ये आंसर हो जाएगा, आपका क्या हो जाएगा आंसर जो हो जाएगा वो आपका टू हो जाएगा। आप चेक कर सकते, देख सकते हैं, व्हेन शाहिद अफरीदी हैड क्या हो sir, flown in the flown into in to join है ना Pakistan team 1996, he did not even have a proper bat to bat with, मतलब उनके पास प्रॉपर बैट भी नहीं था जिससे वो क्या कर सकते हैं, बैटिंग कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आ गया, क्या आ गया दोस्तों, उसके बाद बी में आ जाइए, that was when his teammate Waqar Younis handed him over a bat that belongs to Sachin Tendulkar. Sachin Tendulkar bat का भैया उनको सौंप दिया, लो भाई तुम बनाओ जितना रन बनाना है। उसके बाद क्या दोस्तों आ जाइए डी में, Sachin Tendulkar had earlier gifted Waqar Younis, है ना। अब देखो सचिन तेंदुलकर ने पहले ही उसको वकार यूनिस को दिया था, और वकार यूनिस किसे दे दिया, वकार यूनिस दे दिया भैया शाहिद अफरीदी को दे दिया।
अब समझ लो, सिंपल सी बात है। उसके बाद ए Waqar, Waqar instead gave it to Afridi who went on to score 37 ball century, the fastest ODI century. आप समझ सकते हो, हो गया दोस्तों, इज इट ओके? तो ये क्वेश्चन 25 मार्क। अब बताइए कितने मार्क्स कितने कितने किसके आए। नीसू कुमारी बोलिए 25 में 25 आए, तू बेटा झूठ बोल रही है। देखो जिन, जिन विद्यार्थियों ने अभी तक एक बार भी क्लास को लाइक नहीं किया है तो वो अब क्लास को थोड़ा लाइक कर दिया करो, ठीक है ना। आप वो ऐसा देखो होता क्या है ना आप सभी के साथ, आपके साथ प्रॉब्लम क्या है ना कि आपके एग्जाम्स जैसे ही खत्म हो जाते हैं, ठीक है, आपके एग्जाम्स जैसे ही खत्म हो जाते हैं या फिर आपको लग जाता है कि भाई एग्जाम नहीं होने वाला है, आप सभी पढ़ना बंद कर देते हो। यार पढ़ना बंद मत करो, पढ़ाई बंद नहीं होनी चाहिए, पढ़ाई किसी भी कंडीशन में बंद नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अमीषा 23, रीति 14, आशीष 23, अनामिका 21, बहुत बढ़िया। बप्पी जी बोले 0 आया, कोई बेटा बात नहीं है। नीशु कुमारी 25, बहुत बढ़िया, चलो। संजीव 17, आकाश, आपको पूरा क्वेश्चन करना चाहिए था दोस्त, ठीक है। चलिए, तो जिन विद्यार्थियों ने दोस्तों अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया, प्लीज क्लास को लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए मेरे दोस्तों अपनी क्लास को मैं यहीं पे एंड करता हूं। Thank you so much, love you all, bye bye, take care, have nice day.
खाकर ज्ञान यदि पचाया नहीं, प्रैक्टिस का तड़का यदि लगाया नहीं, तो आपने किया है टाइम वेस्ट, कुछ अच्छा खाया नहीं। प्यारे बच्चों, प्यारे साथियों, एग्जामपुर लेकर आया है 30 बेहतरीन मॉक टेस्ट आप सबके लिए। उसमें मैथ्स के सभी टॉपिक में कवर करूंगा और वो होगा टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट, बिल्कुल फ्री। सभी एप्लीकेशन के बच्चे जिन्होंने एग्जामपुर में ज्वाइन किया है सबके लिए फ्री होगा। तो आप आइए, अपना दम लगाइए, उसमें मैं कवर करूंगा सारे लेटेस्ट क्वेश्चन जो इस साल इसके लास्ट ईयर में आए हुए हैं, सारे एग्जाम एसएससी के सब एग्जाम को मैं कवर करूंगा और कोई भी एग्जाम जो वनडे एग्जाम है सब करूंगा। तो सब बच्चे आए और अपना दम लगाएं और देखें आप में कितना है दम। जरूर आए, free foundation practice batch for all Exampur वासियों के लिए।